हाई फ्रेंड्स मेरा नाम विक्की विरेन है और मैं स्वागत करता हूँ आपका आज की इस वीडियो में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पांच जबरदस्त यूनिक स्टोरी लाइन वाली मास्टर पीस निव सस्पेंस मिस्टरी साइकोलाजिकल क्राइम थिलर फिल्मों की तो मेरे भाई अगर आप भी निव सस्पेंस मिस्टरी थिलर फिल्मों के फैन हो तो वीडियो को लाश तक जरूर देखिएगा और हाँ ऐसी निव मुवीज अपडेट के लिए प्लीज हमें सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आल पर सेट करें तो चलिए सुरू करते हैं आज का फालू वीडियो 23 सितंबर 2022 को रिलीज हुई चुप रिवेंज आप दा आर्टिस्ट हिंदी लेंग्विज की एक साइकोलाजिकल क्राइम थिलर मूवी है जिसके लीड रोल में सनी देओल, दुलकर सलमान और स्रेया धनमंतरी है फिल्म की कहानी काफी यूनिक है जिसमें एक सीरियल किलर फिल्म क्रिटिक्स की ठीक वैसे ही हत्या करता है जैसा उसने फिल्म का रिव्यू निखा होता है जैसे एक क्रिटिक्स ने लिख दिया की फिल्म में दिल तो सही जगा है लेकिन उसके दूसरे अंग गलत जगां पर हैं तो या किलर उस क्रिटिक्स की हत्या कर उसका दिल छोड उसके बाकी अंगों को यहां वहां फैला देता है अब पुलिस आफिसर का रोल प्ले कर रहे सनी देओल इस सिरियल किलर को कैसे ट्रैक करते हैं यह तो आपको इस फिल्म के देखने के बाद ही पता चलेगा बात करें रेटिंग की तो अभी तक IMDB पर लोगों ने इसे 8.7 की रेटिंग दे डाली है 8.7 की IMDB रेटिंग वाली धोखा राउंड दा कारनर हिंदी लेंगविज की एक सस्पेंस मिश्ट्री थिलर फिल्म है 23 सितंबर 2022 को ही रिलिज हुई इस फिल्म के लीड रोल में आर माधवन, आपार सक्ति खुराना, दर्सन कुमार और खुसहाली कुमार है दोस्तों यह एक ऐसी फिल्म है जिसे देखने के बाद आपका सिर घुम जाएगा फिल्म की कहानी में यथार्थ अपनी दिलकस पतनी के साथ रोमांटिक जिन्दगी जी रहे होते हैं मगर जल्द ही उनके रिष्टे में खटा साजाती है और बात तलाग तक पहुंच जाती है और एक दिन जब यथार्थ घर से बाहर होते हैं तो उनके घर में घुसकर एक खुखार आतंकवादी गुल उनकी पतनी को होश्टिस बना लेता है अब ये आतंकवादी अथार्थ के ही घर में क्यों घुसा इसके पीछे क्या मिश्ट्री है ये तो आपको इस फिल्म के देखने के बाद ही पता चलेगा लिंक इस डिस्क्रिप्शन प्लीज चेक इट 6.5 की IMDB रेटिंग वाली कोबरा तमिल लेंग्विज की एक साइकोलाजिकल एक्सन थ्रिलर मूवी है जिसके इस्टार कास्ट में आपको देखने को मिलेंगे विक्रम, स्रीनीदी सेट्टी और इर्फान पठान जी हाँ, ये वही इर्फान पठान है जो कुछ समय पहले इंडियन क्रिकेट टीम के आल राउंडर प्लेयर हुआ करते थे 31. अगस्त 2022 को रिलीज हुई कोबरा फिल्म की कहानी मदी नाम के एक जीनियस मैथमिटीसियन की है जो अपनी गड़तीय प्रतिभा का इस्तमाल करके विश्व अस्तर पर हाई प्रफाइल लोगों का मर्डर करता है इंडिया की इंविस्टिगेटिंग एजेंसी से लेकर इंटर पोल तक सब उसके पीछी है अब मदी ऐसा क्यों कर रहा है उसकी क्या मिश्ट्री है क्या वह पकड़ा जाएगा इन सारे सवालों का जवाब आपको इस फिल्म के देखने के बाद ही मिलेंगे प्रहुदेवा और वर लच्छमी सरत कुमार इस्टारर पोईकल कुथरही तमील लेंग्विज की एक एक संथिलर फिल्म है अगस्त 2022 में रिलीज हुई इस फिल्म को IMDB ने 6.9 की रेटिंग दी है फिल्म की कहानी कतिरावन नाम के एक ब्यक्त की है जिसने एक एकसिडेंट में अपनी पतनी और अपना पैर खो दिया है उसकी लाइफ में अब केवल उसकी बेटी है जिसे वह अपनी जान से भी ज्यादा प्यार करता है कहानी में टिष्ट तब आता है जब कतिरावन को पता लगता है कि उसकी बेटी को दिल की बीमारी है और उसकी सरजरी में 75 लाख रूपे लगेंगे अब कतिरावन कैसे अपनी बेटी को बचाते हैं और कहां से 75 लाग रुपे का प्रबंध करते हैं आगे फिल्म में हमें यही देखने को मिलता है फिल्म का फ़र्ष्ट हाफ थोड़ा धीमा है लेकिन सेकेंड हाफ में आपको कई ट्विश्ट और टर्म्स देखने को मिलेंगे कुल मिलाकर वाचेबल मूवी है लिंक इज डिस्क्रिप्शन प्लेज चेक इट नीनू विदानी निदनू नेने तेलगू लेंग्वेज की एक रोमांटिक थिलर फिल्म है जिसे हिंदी में मैं हूँ सिर्फिरा जिगरवाला के नाम से डब करवाया गया है साल 2019 में रिलीज हुई इस फिल्म के लीड रूल में संदीप किसन और आन्या सिंग है बात करने रेटिंग के तो आई एम डीविनी से 5.8 की रेटिंग दी है फिल्म की स्टोरी बहुत ही यूनिक है जिसमें एक कपल का कबरिस्तान के पास एक्सिडेंट हो जाता है कहानी में टुष्ट ताबाता है जब घर वापस आने पर वे खुद को आईने में देखते हैं आखिर क्या हुआ था इन दोनों के साथ ये तो आपको इस फिल्म के देखने के बाद ही पता चलेगा ओके माई फिरंट्स इन पांचो फिल्मों में से कौन से फिल्म आपको बहुत अच्छी लगी प्लीज हमें कमेंट बाक्स में जरूर बताएं और आईसे निव सस्पेंस मिस्ट्री थिलर मूवी की अपडेट के लिए प्लीज हमें सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आल पर सेट करें थाइंक्यू टेक केर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में